जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं Asardar Totke. आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ, भूत प्रेत को भगाने के विषय में। भूत प्रेत को भगाने के आसान उपाय, इन्हें जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel Asardar Totke को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। अब मैं बात कर रहा हूँ भूत प्रेत को भगाने के आसान उपाय। पृथ्वी पर जब से मानव सभ्यता की शुरुआत हुई है तब से अच्छी और बुरी शक्तियों का भी बोलबाला रहा है। जहाँ लोग भगवान और देवताओं की पूजा करते हैं, वहीं उनके मन में भूत पिशाचों का डर भी बना रहता है। गांव और शहरों में कई भूत बाधाओं से पीड़ित लोगों को देखा जा सकता है। हिन्दू धर्म में भूतों से बचने के कई उपाय बताए गए हैं। चरक संहिता में प्रेत बाधा से पीड़ित रोगी के लक्षण और निदान के उपाय विस्तार से मिलते हैं। अथर्ववेद में भूतों और दुष्ट आत्माओं को भगाने से संबंधित अनेक उपायों का वर्णन मिलता है। प्रेत बाधा से मुक्ति के सरल उपाय आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। इन उपायों को आजमाकर आप प्रेत आत्माओं को भगा सकते हैं, भूत प्रेतों को भगा सकते हैं। आइए जानते हैं कि वो कौन से उपाय हैं। प्रेत बाधा दूर करने के लिए पुष्य नक्षत्र में चिड़चिटे और धतूरे का पौधा जड़ सहित उखाड़कर उसे धरती में ऐसे दबाएं कि जड़ वाला भाग ऊपर रहे और पूरा पौधा धरती में समा जाए। इस उपाय से घर में प्रेत बाधा नहीं रहती और व्यक्ति सुख शांति का अनुभव करता है। दूसरा, अशोक वृक्ष के सात पत्ते मंदिर में रखकर पूजा करें। उनके सूखने पर नए पत्ते रखें और पुराने पत्ते पीपल के पेड़ के नीचे रख दें। यह क्रिया नियमित रूप से करें, आपका घर भूत प्रेत बाधा, नजर दोष आदि से मुक्त रहेगा। तीसरा, हनुमान चालीसा और गजेंद्र मोक्ष का पाठ करें। हनुमान मंदिर में हनुमान जी का श्रृंगार करें व चोला चढ़ाएं। मंगलवार या शनिवार के दिन बजरंग बाण का पाठ शुरू करें। यह डर और भय को भगाने का सबसे अच्छा उपाय है।
माँ काली के लिए उनके नाम से प्रतिदिन अच्छी तरह से पवित्र की हुई दो अगरबत्ती सुबह और दो दिन ढलने से पूर्व लगाएं। उनसे घर और शरीर की रक्षा करने की प्रार्थना करें। गणेश भगवान को एक पूरी सुपारी रोज चढ़ाएं और एक कटोरी चावल दान करें। यह क्रिया एक वर्ष तक करें। नजर दोष व भूत प्रेत बाधा आदि के कारण बाधित सभी कार्य पूरे होंगे। घर में रात्रि को भोजन पश्चात सोने से पूर्व चांदी की कटोरी में देवस्थान या किसी अन्य पवित्र स्थल पर कपूर तथा लौंग जला दें। इससे आकस्मिक दैहिक, दैविक एवं भौतिक संकटों से मुक्ति मिलती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ उपाय भूत प्रेत को भगाने के विषय में। आप भी इन उपायों को आजमाकर अगर आप आप किसी ऐसी समस्या का सामना कर रहे हैं तो उससे छुटकारा पा सकते हैं आप इन उपायों को आजमाकर। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो भूत प्रेत को भगाने के आसान उपाय। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल Asardar Totke को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।